Hi friends, welcome to Arya Career Academy. आज हम लोग Rrb NTPC का फेज टू का सत्ताईस जनवरी का फर्स्ट शिफ्ट का क्वेश्चन करेंगे। और अगर अभी तक आप मेरे चैनल से नहीं जुड़े हैं तो चैनल से जुड़ जाइए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन दबाना नहीं भूलिए ताकि कोई भी नोटिफिकेशन अपडेट हो तो आपको वीडियो मिलता रहे। चलिए देखते हैं क्वेश्चन। उससे पहले जितने लोग एटलीस्ट वीडियो को देख रहे हैं वो लोग लाइक जरूर कर दीजिए और सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल को। और सारा अपडेट और क्वेश्चन जो है हंड्रेड परसेंट ओरिजिनल है। चलिए देखते हैं अब हम लोग आज का क्वेश्चन। सबसे पहला क्वेश्चन था शंघाई कोऑपरेशन का, कि शंघाई कोऑपरेशन को कब इस्टेब्लिश किया गया है, तो ये पंद्रह जून दो हज़ार एक को इस्टेब्लिश हुआ है। आगे शिफ्ट के लिए देख लिए इंपॉर्टेंट, इसका हेडक्वार्टर बीजिंग चाइना में है, फाउंडर चाइना, ठीक है। और ये सब आपको क्वेश्चन जो है ये वाला, ये पहले भी रिपीट हो चुका है, ये क्वेश्चन आ चुका है, आज रिपीट हुआ ये क्वेश्चन, ठीक है। तो शंघाई कोऑपरेशन के बारे में हो गया ये। नेक्स्ट क्वेश्चन था कि फ्लूइड जो होता है, जो दो ज्वाइंट के बीच में जो फ्लूइड होता है वो पूछा गया, उसका नाम क्या था, तो साइनोवियल फ्लूइड उसको बोला जाता है। दो जोड़ों के बीच में जो तरल पदार्थ होते हैं उसको साइनोवियल फ्लूइड बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन था कि भगत सिंह और भगत सिंह और बी के दत्त जो थे वो बम जो फेंके थे लेजिस्लेटिव असेंबली पर, वो कब फेंके थे, तो आठ अप्रैल उन्नीस सौ उनतीस को फेंका गया था। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन था A L P A L U का फुल फॉर्म पूछा गया था, तो अर्थमेटिक लॉजिकल यूनिट। और सी पी यू अगले शिफ्ट के लिए इंपॉर्टेंट है, तो सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट उसका आंसर हो जाएगा। फर्स्ट शिफ्ट में ए एल यू का फुल फॉर्म पूछा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन था the liquid inside a bone marrow. Question था कि हड्डी के अंदर जो लिक्विड होता है उसको हम लोग क्या कहते हैं। एग्जैक्ट क्वेश्चन ये था, थोड़ा सा हम उसको डिटेल में कर देते हैं, तो आप उसको बोला जाता है बोन मैरो। तो हड्डी के अंदर कौन सा लिक्विड होता है, तो बोन मैरो। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन था रॉड सेल और कोन कोन सेल से एक क्वेश्चन पूछा गया था। तो देखिए जो कोन होता है वो रिस्पॉन्सिबल होता है कलर के लिए, और जो रॉड होता है वो रिस्पॉन्सिबल होता है विजन लो लाइट कंडीशन में, मतलब कि जब रोशनी कम हो तो रॉड सेल काम करता है, और कलर के लिए मतलब आपको लाल दिख रहा है, ब्लैक दिख रहा है, कोई कलर दिख रहा है, तो उसके लिए कोन रिस्पॉन्सिबल होता है। तो यही पूछा गया था रॉड सेल और कोन सेल से। देखिए अगर अभी तक आप नहीं जुड़े हैं तो जुड़ जाइए चैनल से। और दूसरी बात ये देखिए नीचे और डिस्क्रिप्शन में आपको एग्जाम एंड रिजल्ट्स का एक लिंक दिया होगा, वहां पर आप लोग जाकर जितना भी एग्जाम अभी तक का हुआ है सबका पचहत्तर पचहत्तर क्वेश्चन एक दिन का आपको शिफ्ट वाइज शिफ्ट में दिया हुआ है। मतलब शिफ्ट वन शिफ्ट टू मिलाकर अस्सी में से लगभग सत्तर से पचहत्तर क्वेश्चन हम लोग प्रोवाइड कराते हैं SOLUTION के साथ, फ्री ऑफ कॉस्ट है। पहले ऐप को डाउनलोड कीजिए, ऐप डाउनलोड जब कर लीजिएगा तो क्विज सेशन में जाइए, क्विज में जाकर R R P R R B N T P C analysis खोलिए और चार मिनट में आपको पच्चीस क्वेश्चन का आंसर देना है। हर एक क्वेश्चन के लिए तीस सेकंड मिलता है, तो आप बारह मिनट में एक पूरा दिन का प्रैक्टिस कर सकते हैं। तो इस तरह आप लेकर अट्ठाईस दिसंबर से लेकर अभी तक तेईस फरवरी तेईस जनवरी तक का लगभग सारा क्वेश्चन आपको चौबीस जनवरी पच्चीस का भी पड़ गया होगा, तो पच्चीस जनवरी चौबीस जनवरी तक का पूरा आप लोग प्रैक्टिस कर सकते हैं यहाँ पर। तो ऐप को जरूर डाउनलोड कर लीजिए। चलिए देखते हैं आगे। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था आपको हर हर घर जल योजना जो है ना, उससे क्वेश्चन आया था कि ये कब चालू हुआ था। तो ये चालू हुआ था अगस्त दो हज़ार उन्नीस में। ये एक बात को याद रखिएगा कि ये आपको चालू हुआ है दो हज़ार उन्नीस में। मोतीलाल नेहरू जो है, आपको पूछा गया था कि इंडियन नेशनल कांग्रेस का उन्नीस सौ उन्नीस में कौन थे चेयरमैन, मतलब कि उसके प्रेसिडेंट कौन थे, तो वो थे मोतीलाल नेहरू, उसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। जीमेल आईडी का एक क्वेश्चन पूछा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था जो क्राई योजना है वो किससे रिलेटेड है, तो यो ये गर्ल चाइल्ड से रिलेटेड योजना था। नेक्स्ट क्वेश्चन, यूएन प्रेसिडेंट जो है वो कौन से कंट्री से हैं, तो पोर्तुगल से हैं वो, और उनका नाम है एंटोनियो गुस्ट्रस, और वो एक जनवरी दो हज़ार सत्रह से लेकर अभी तक यूएन के प्रेसिडेंट बने हुए हैं। बीजेपी कितना सीट जीता ये भी पूछा गया, तो तीन सौ तीन सीट जीता है दो हज़ार उन्नीस के इलेक्शन में। आगे पूछा जाएगा कांग्रेस के लिए, तो वो जीता था बावन सीट जीता था। मणिक रतन जो होता है, जिसे आप रूबी जानते हैं, जो पहना जाता है हाथ में, तो मणिक रतन के बारे में एक क्वेश्चन पूछा गया था उससे रिलेटेड। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि हिंदू मैरिज जो था वो कौन लाया था, तो वो देखिए ड्राफ्ट बनाए थे लॉर्ड डलहौजी और उसको पास किए थे लॉर्ड कैनिन, और ये एक्ट लाया गया था अठारह सौ छप्पन में। नेक्स्ट क्वेश्चन था कि सेंटर और स्टेट का रिलेशनशिप, तो वो आर्टिकल दो सौ पैंतालीस से लेकर दो सौ पचपन के बीच में डील करता है। तो ये आपको आर्टिकल पूछा गया था सेंटर और स्टेट के रिलेशन का। नेक्स्ट था कि इंडिया वाटर इम्पैक्ट समिट का दो हज़ार अठारह कहाँ पर हुआ था, ये न्यू दिल्ली में हुआ था, ये आपका क्वेश्चन था। चलिए, thank you for watching, share and subscribe, और ज़्यादा से ज़्यादा लोग वीडियो को शेयर कर लीजिए और सब्सक्राइब और लाइक जरूर कर लीजिए। चलिए, thank you.